नमस्कार दोस्तों, YouTube channel Ravi LLB में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम पैरोल कानून के विषय में जानकारी देने वाले हैं। पैरोल क्या है, पैरोल किसे मिलता है, पैरोल का आधार क्या है, पैरोल के नियम और शर्तें क्या हैं, वह शर्तों का उल्लंघन करने पर सजा का प्रावधान क्या है, पैरोल पर सुप्रीम कोर्ट की राय क्या है। ये वीडियो बहुत ही खास है। इस वीडियो को बनाने में विशेष मार्गदर्शन डॉक्टर अशोक कुमार राय का प्राप्त हुआ है, जो एसोसिएट प्रोफेसर हैं के एस साकेत पीजी कॉलेज और संकाय अध्यक्ष हैं डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी के। तो वीडियो को अंत तक देखिए और यदि वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो मिले आपको सबसे पहले। तो आइए शुरू करते हैं। पैरोल क्या है? जेल में बंद कैदियों की भीड़ को कम करने के लिए तथा कैदियों के सुधार की संभावनाओं को ध्यान में रखते हुए कारावास की अवधि में अच्छे आचरण करने वाले चुनिंदा कैदियों को कुछ शर्तों के साथ बंधन मुक्त किया जाता है ताकि वे समाज में सामान्य जीवन बिताते हुए स्वयं को पुनर्वासित कर सके। कैदियों की इस प्रकार की सशर्त रिहाई को पैरोल कहते हैं। पैरोल जेल की कुछ सजा भुगत लेने के पश्चात प्राप्त होती है और जिसके अंतर्गत कैदियों पर कुछ शर्तों का बंधन रहता है, जिनका उल्लंघन किए जाने पर उसे पुनर्कारावासित करके शेष सजा कारावास में भुगतनी पड़ती है। पैरोल एक कैदी को सजा के निलंबन के साथ रिहा करने की एक प्रणाली है। रिहाई सशर्त है, आमतौर पर व्यवहार के अधीन है और इसके लिए समय समय पर अधिकारियों को रिपोर्टिंग की आवश्यकता होती है। पैरोल एक सुधार प्रक्रिया माना जाता है और पैरोल का प्रावधान को कारागार प्रणाली के मानवीय बनाने की दृष्टि से पेश किया गया था। जब कोई व्यक्ति अपराध के अनुसार न्यायाधीश के द्वारा सजा सुनाई जाती है, जिसके बाद उस व्यक्ति को जेल भेज दिया जाता है। पैरोल के लिए अर्जी तभी दाखिल की जा सकती है जब अपराधी सजा काट रहा हो, इसकी अर्जी किसी अदालत में पेंडिंग ना हो। उदाहरण के लिए यदि किसी दोषित व्यक्ति को चौदह वर्ष के कारावास की सजा सुनाई गई हो, ऐसे में उस बंदी व्यक्ति को उसकी सजा की अवधि पूरी न हुई हो या सजा की अवधि समाप्त होने से पहले उस व्यक्ति को अस्थायी रूप से शर्तों के साथ जेल से रिहा करने को ही पैरोल कहते हैं। यह पैरोल बंदी व्यक्ति के अच्छे आचरण को ध्यान में रखते हुए दी जाती है। पैरोल पाने के लिए बंदी व्यक्ति के वकील के द्वारा पैरोल का आवेदन दाखिल करना होता है। पैरोल गंभीर से गंभीर अपराध के अपराधियों को भी मिल सकती है, लेकिन प्रशासन कैदी की अर्जी को मानने के लिए बाध्य नहीं होता है। प्रशासन कैदी को एक समय विशेष के लिए जेल से रिहा करने से पहले समाज पर इसके असर को भी ध्यान में रखता है। पैरोल एक तरह की अनुमति लेने जैसा है। पैरोल के लिए मुजरिम जेल सुप्रिंटेंडेंट को याचिका देता है और वह उस आवेदन को गृह मंत्रालय के पास भेजता है और फिर उस पर फैसला लिया जाता है। अगर प्रशासनिक लेवल पर पैरोल की अर्जी खारिज हो जाए तो उसके खिलाफ हाईकोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया जा सकता है और वहां से अर्जी खारिज होने पर सुप्रीम कोर्ट में भी अपील की जा सकती है। पैरोल दो प्रकार की होती है, कस्टडी पैरोल और regular parole. कस्टडी पैरोल, जब कैदी के परिवार में किसी की मृत्यु हो गई हो या फिर परिवार में किसी की शादी हो या फिर परिवार में कोई शख्स गंभीर रूप से बीमार हो तो उस वक्त उसे कस्टडी पैरोल दिया जाता है। इस दौरान आरोपी को जब जेल से बाहर लाया जाता है तो उसके साथ पुलिसकर्मी होते हैं और इसकी अधिकतम अवधि छः घंटे के लिए ही होती है। कस्टडी पैरोल के लिए जब कैदी आवेदन करता है तो जेल सुप्रिंटेंडेंट इसके लिए आदेश जारी कर सकता है। अगर जेल प्रशासन इसके लिए इनकार करता है तो कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया जा सकता है।
Regular parole. Regular parole दोषी को ही दिया जा सकता है, अंडर ट्रायल को नहीं। अगर दोषी ने एक साल की सजा काट ली हो तो उसे regular पैरोल दिया जा सकता है। उन मुजरिमों को पैरोल नहीं दी जा सकती जिसने रेप के बाद हत्या को अंजाम दिया हो और दोषी करार दिया गया हो। जो भारतीय नागरिक है उसे ही पैरोल दिया जा सकता है। साथ ही जो आतंकवाद, देशद्रोह से संबंधित मामलों में दोषी करार दिए गए हों उसे पैरोल नहीं दिया जा सकता है। regular parole एक बार में एक महीने के लिए ही दिया जाता है और अति विशेष परिस्थितियों में इसे बढ़ाया जा सकता है। पैरोल के आधार, कैदी अपने परिवार व रिश्तेदारों के खुशी व गम में शामिल होने के लिए पैरोल ले सकता है। कैदी अपने परिवार में कोई मुसीबत आए, जैसे कोई दुर्घटना हो जाए या कोई गंभीर रूप से बीमार हो जाए और उसे देखने वाला कोई ना हो, तो उसकी देखभाल के लिए पैरोल ले सकता है। यदि कैदी ऐसी बीमारी से ग्रसित हो या गंभीर रूप से बीमार हो जिसका इलाज जेल के अस्पताल में नहीं हो सकता है, तो ऐसे में इलाज के लिए उस कैदी को पैरोल पर रिहा किया जाएगा। परिवार में कोई कमाने वाला ना हो तो कैदी अपने परिवार के पालन पोषण के लिए भी पैरोल ले सकता है। कैदी अपनी प्रॉपर्टी को बेचने, ट्रांसफर करने या वसीयत करने के लिए भी पैरोल ले सकता है। कैदी अपने किसी सरकारी कार्य को करने के लिए भी पैरोल ले सकता है। कैदी की पत्नी द्वारा बच्चे की डिलीवरी के लिए भी पैरोल लिया जा सकता है। प्राकृतिक आपदाओं में कैदी के परिवार के जीवन या संपत्ति को गंभीर क्षति होने पर भी पैरोल लिया जा सकता है। कैदी अपने किसी पारिवारिक व रिश्तेदारी में कोई सरकारी कार्रवाई में शामिल होने के लिए भी पैरोल ले सकता है। यदि कैदी की कोई संतान नहीं है, ऐसे में वह कैदी और उसकी पत्नी की सहमति से संतान उत्पत्ति के लिए भी पैरोल का आवेदन दिया जा सकता है। लेकिन इस प्रकार के पैरोल के आवेदन पर जेल प्रशासन की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। पैरोल एक साल में कितनी बार मिल सकती है? अगर कोर्ट में केस चल रहा है तो जज अपनी मर्जी से कितनी बार भी अपराधी को पैरोल दे सकता है, लेकिन जेल में बंद सजा याफ्ता कैदी को साल में दो बार ही पैरोल मिलती है। लेकिन परिस्थितियों के हिसाब से अपराधी को दो बार से अधिक भी पैरोल दी जा सकती है, ताकि वे अपने परिवार के किसी समारोह व सुख दुख में शामिल हो सके। सामान्यतः एक साल में पैरोल देने का समय किसी कैदी के लिए चार माह का होता है, जबकि कृषि से संबंधित कैदी के लिए समय छह सप्ताह तक का होता है। वैसे अपने एक ऑर्डर में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि यदि कैदी का आचरण जेल में अच्छा रहता है तो उसे बिना किसी कारण के भी एक साल में दो सप्ताह के लिए पैरोल पर छोड़ देना चाहिए, ताकि वे अपने परिवार व समाज से जुड़ा रहे व उसका मानसिक संतुलन भी ठीक बना रहे। इससे एक लाभ यह भी मिलने की संभावना होती है कि कैदी में जीवन जीने व परिवार के पास जाने की इच्छा जागृत हो जाती है, जिससे कि वह अपना व्यवहार समान बनाए रखता है व परिवार व समाज की चाह में दोबारा अपराध करने से भी तौबा कर सकता है। पैरोल के नियम और शर्तें। पैरोल पर छूटे अपराधी को पैरोल की सभी शर्तों का पालन करना अनिवार्य होता है। पैरोल छूटे अपराधी नशा नहीं करेगा, ना ही शराब के अड्डे पर जाएगा। अपराधी शिकायतकर्ता या गवाहों को किसी प्रकार की कोई हानि नहीं पहुंचाएगा, ना ही किसी व्यक्ति के खिलाफ कोई षड्यंत्र रचेगा। अपराधी कोई हथियार नहीं रखेगा, ना ही शिकार करेगा। अपराधी अच्छे नागरिक की तरह जीवन बिताएगा और कानून का पालन करेगा। अपराधी अन्य अपराधियों से किसी प्रकार का कोई संपर्क नहीं रखेगा। अपराधी देर रात तक बाहर नहीं घूमेगा, ना ही जुआ खेलेगा।
अपराधी बिना इजाज़त शादी नहीं करेगा, न ही वैश्याओं के पास जाएगा। अपराधी अपने बताए हुए किसी निश्चित क्षेत्र में ही रहेगा और उस स्थान को छोड़कर किसी भी हालत में बाहर नहीं जाएगा। अपराधी अपने पैरोल में मांगे हुए कार्य को करने के अलावा सूर्यास्त होने के बाद बाहर नहीं जाएगा, सिर्फ घर पर ही रहेगा। अपराधी किसी प्रकार का नाच गाना नहीं करेगा, ना ही कोई ऐसा कार्य करेगा जिससे समाज में कोई परेशानी उत्पन्न हो। पैरोल और इसके नियमों के अनुसार अगर पैरोल परिवार के पालन पोषण के लिए ली गई है तो वह नौकरी नहीं बदलेगा। अगर किसी हालत में नौकरी बदलनी पड़ी तो पूरे विवरण के साथ कोर्ट जिला प्रशासन को सूचित करेगा कि उसने ऐसा क्यों किया, वह किन हालात में किया, वह उस नए काम व नौकरी करने की इजाज़त भी लेगा। पैरोल लेके भाग जाना। जो कैदी पैरोल के नियम और शर्तों को न मानते हुए भाग जाते हैं, ऐसे कैदियों को दो साल की कैद व जुर्माने से दंडित किया जाता है। अगर कैदी पैरोल पर छोड़े जाने के बाद दोबारा जुर्म करता है या पैरोल की शर्तों को तोड़ता है तो ऐसी स्थिति में उसे दोबारा पैरोल नहीं मिलेगा। पैरोल की शर्तें तोड़ने पर कैदी को वापस जेल भेज दिया जाता है और सजा का शेष भाग उसे जेल में ही बिताना पड़ता है। अगर कैदी बरी होने के बाद दोबारा किसी केस में पकड़ा जाता है तो उसे दोबारा पैरोल नहीं मिलेगा। पैरोल के नियम टूटने के बाद भी अगर कैदी का व्यवहार अच्छा है तो उसकी सजा में अच्छे व्यवहार के कारण कमी हो सकती है, लेकिन पैरोल दोबारा नहीं मिलेगा।
उम्मीद है दोस्तों आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले हमारे नए वीडियो मिले आपको सबसे पहले। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।